Welcome all my dear student, pollution का लेक्चर नंबर थ्री, और इस लेक्चर में हम बात करने वाले हैं Water Pollution की, ठीक है। तो पहले शुरू करते हैं Water Pollution के कुछ बेसिक के बारे में, और पूरा Water Pollution इसी लेक्चर में हम कवर करेंगे। उसके कॉजेस क्या है, उसके इफेक्ट क्या है, किस वजह से होता है, पॉल्यूटेंट्स कौन-कौन से टाइप के होते हैं, कौन-कौन से तरह के डिसीजेस इसके लिए इसकी वजह से हो जाते हैं, ये सारी चीज़ें हम आज कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले Water Pollution, ठीक है, मतलब पानी में कॉन्टेमिनेटेड फैक्टर ऐड होना, पानी का कॉन्टेमिनेशन होना। कॉन्टेमिनेशन होना मतलब उसमें डिसीज कॉजिंग एजेंट ऐड हो जाना जो कि अनवांटेड है, जिस वजह से वाटर अनप्योर हो जाता है। उसकी डेफिनेशन डिटेल में देखेंगे, पहले कुछ बेसिक चीजें समझ लेते हैं। अ, तो सबसे पहले क्या पूछा है, source of water suitable to use. तो हर जगह का पानी हम यूज नहीं कर सकते, जैसे कि हम सी वाटर, समंदर का पानी यूज नहीं करते, उसमें साल्ट का अमाउंट बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा साल्ट होते हैं, खारा पानी होता है, हर जगह हम उसको यूज नहीं कर सकते। तो कौन-कौन सा पानी हम यूज कर सकते हैं? ऐसा पानी हम यूज करेंगे जो कि अनपॉल्यूटेड है, मतलब उसमें कोई पॉल्यूटिंग एजेंट या फिर क्लीन है, unpolluted source which are not acidic, जो कि एसिडिक नहीं है। लास्ट टाइम हमने एसिड रेन का कंसेप्ट देखा, ठीक है, लास्ट लेक्चर में आप देख सकते हो उसको अच्छे से। तो जो कि एसिडिक पानी नहीं है, ऐसा पानी हम यूज करेंगे, प्योर वाटर हम यूज करेंगे। जैसे कि रिवर का पानी यूज कर सकते हो, नदी का, पॉन्ड छोटा सा सोर्स ऑफ पानी है, या फिर लेक छोटा सा तालाब है, ठीक है, तालाब है छोटा सा, स्ट्रीम या कहाँ कहीं पर पानी बह रहा है, ओके, कैनल, कैनल भी होते हैं ना आर्टिफिशियल। और इस इन सब सोर्स का पानी कैसे होना चाहिए, प्योर, तभी हम उसका यूज कर सकते हैं, अदरवाइज हम उसको यूज नहीं करेंगे, ठीक है। अब पर्पज ऑफ यूज, किस लिए यूज करोगे भाई पानी? पानी किस लिए यूज करते हो आप? पीने के लिए, ड्रिंकिंग सबसे मेन सोर्स इसका पीने के लिए, उसके बाद कुकिंग के लिए, खाना पकाने के लिए, क्लीनिंग के लिए, कपड़े वगैरह धोने के लिए, बाथिंग के लिए, इन सारी चीज़ों के लिए, या फिर, अ, इरिगेशन ऑफ फील्ड्स, ओके, जो पानी का सिंचन करते हो ना आप खेती में, irrigation of fields and farms, खेती में वगैरह हम पानी का सिंचन करते हैं ना, अलग-अलग तरह से पानी देते हैं, ठीक है, उसके लिए पानी का यूज़ होता है। और अलग-अलग तरह की इंडस्ट्री में, ओके, इंडस्ट्री में भी बहुत ज़्यादा पानी यूज़ होता है। और फॉर ट्रांसपोर्ट, शिप वगैरह होते हैं ना, जो पानी पे चलने वाला जहाज़, उसको एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए, ट्रांसपोर्टेशन के लिए भी हम पानी का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये सारे फैक्टर्स हैं जी जहां हम पानी का यूज़ करते हैं, ठीक है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है वो क्या है कि भाई जो अर्थ है, अर्थ का 71%, कितना, 71% of surface of earth is occupied by water. तो मैक्सिमम पोर्शन जो अर्थ है ना हमारा, हमारा अर्थ गोल अर्थ है, इसका जो 71% पोर्शन है अर्थ सरफेस का, 71% पोर्शन किसने ऑक्यूपाई किया है, पानी ने। लेकिन सारा पानी यूजेबल नहीं है, मैक्सिमम उसमें ओशन है, ओशन का पानी हम सारे पर्पस के लिए यूज नहीं कर सकते, ठीक है। उसके बाद आता है Reasons of water pollution. अब Water Pollution क्या होता है, अभी पाँच मिनट के बाद हम डिटेल में उसकी डेफिनेशन देखने वाले हैं। उसमें unwanted, okay, contamination of water, मतलब डिसीज कॉजिंग एजेंट, मिट्टी वगैरह उसमें ऐड हो जाना, उसको बोलते हैं पॉल्यूशन। तो किस वजह से पॉल्यूशन होता है? जो डोमेस्टिक सीवेज होता है ना, मतलब घरगुती सांड पानी, जो गटर वगैरह बनता है ना घर में का पानी, आ, हमारे घर में जो बाथरूम होता है उसका पानी, या फिर जहाँ पर हम बर्तन वगैरह धोते हैं, ओके, तो उसको सांड पानी बोलते हैं। In Marathi that is called as सांड पानी। तो डोमेस्टिक माने घरगुती, घरगुती सांड पानी, या फिर इंडस्ट्रियल इफ्लुएंट्स, इंडस्ट्रियल इन्फ्लुएंट मतलब इंडस्ट्री का जो सांड पानी होता है, ठीक है ना, मतलब इंडस्ट्री के अंदर से जो वेस्ट पानी निकलता है वो पानी डायरेक्टली क्या किया जाता है, without any treatment water resources में, लाइक रिवर, नदी या तालाब में छोड़ दिया जाता है, ठीक है। अब ऐसे तो एक्ट है, अलग-अलग एक्ट है, उस एक्ट के हिसाब से गवर्नमेंट क्या बोलता है कि भाई इंडस्ट्री में का जो इफ्लुएंट पानी है, मतलब जो अनवांटेड जिसमें बहुत सारे पॉल्यूटिंग फैक्टर्स है, वो पानी डायरेक्टली आप प्योर वाटर के सोर्स में नहीं छोड़ सकते, उसको पहले ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। लेकिन गवर्नमेंट हमारी कैसी है, लोग कैसे, आपको पता है, ठीक है ना। तो काहे को वेस्ट खर्च करे इस हिसाब से, ओके, ज़्यादा फायदा पाने के लिए ग्रीड लालच में क्या किया जाता है, विदाउट एनी ट्रीटमेंट। या कई बार क्या होता है, सिर्फ एक सिस्टम दिखाने के लिए होती है कि भाई ये पॉल्यूटिंग, ये पॉल्यूशन फ्री करने के लिए, पानी को प्योर करने के लिए सिस्टम बिठाई गई है, लेकिन प्रॉपरली उसको कोई यूज़ नहीं करता और डायरेक्टली उसको विदाउट एनी ट्रीटमेंट उसको प्योर वाटर रिसोर्सेस में या वाटर बॉडीज में उसको छोड़ दिया जाता है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होता है, जो कि बहुत ही डेंजरस होता है। और रूरल एरिया में तो चैलेंज ही नहीं है। रूरल एरिया में लोग क्या करते हैं, अलग-अलग तरह की एक्टिविटी, जैसे कपड़े धोना, पानी नहाना, या फिर स्विमिंग करना, वॉशिंग ऑफ कैटल। कैटल मतलब जो गाय गुरे होते हैं ना, मतलब आपके घर में के जो जानवर होते हैं, भैंस हो गया, बैल हो गए, गाय हो गई, ओके, इनको डायरेक्टली क्या करते हैं, नदी में ले जाके या तालाब में धो देते हैं डायरेक्टली उसके अंदर, विदाउट एनी ट्रीटमेंट, बिना कुछ किए डायरेक्ट कपड़े अंदर उसके धो रहे हैं, साइड में भी नहीं धोते, उसके अंदर जाके धोते हैं, ठीक है ना। तो इससे क्या हो जाएगा, वो जो आप वो सोप या डिटर्जेंट यूज करो डायरेक्टली उसमें चला जाएगा, उस वजह से क्या हो सकता है, उस पानी का पोल्यूशन डेफिनेटली हो जाएगा। अब कई लोग तो बहुत कलाकार होते हैं, मेनी पीपल्स, कई तरह के लोग क्या करते हैं, डेफिकेशन, डेफिकेशन माने शौच, ओके, जो हमारा ये होता है ना टॉयलेट, टॉयलेट का पानी वो क्या करेंगे, गड्ढा वगैरह बना के उसके अंदर नहीं ठोरेंगे, डायरेक्टली क्या कर देंगे, रिवर के अंदर छोड़ देंगे। ऐसे भी लोग होते हैं दुनिया में, ठीक है। या फिर यूरिनेशन, बाथरूम का पानी हो गया, या डायरेक्टली यूरिन करेंगे, ऐसे भी बेवकूफ़ लोग भी होते हैं जो यूरिनेशन डायरेक्टली रिवर वाटर में करेंगे, या डेफिकेशन टॉयलेट वगैरह का पानी या डायरेक्टली टॉयलेट उसके अंदर करेंगे, तो वो बहुत ही हार्मफुल टाइप के माइक्रो ऑर्गेनिज्म वगैरह उसमें इनहेल हो जाएंगे, जिस वजह से वो पानी क्या हो जाएगा, पॉल्यूट हो जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद वाटर को क्या बोला जाता है, molecule of life, because we can not imagine life without water. बिना पानी के हम लाइफ को इवन इमेजिन भी नहीं कर सकते, इसलिए वाटर को क्या बोला जाता है, मॉलिक्यूल ऑफ लाइफ, ठीक है। अब मैक्सिमम जो ह्यूमन बॉडी है या किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी है, वेदर इट इज प्लांट और एनिमल, मैक्सिमम पोर्शन पानी से बना हुआ होता है। ओके, और सारे अंदर जो एक्टिविटीज चल रहे हैं विदाउट वाटर वो पॉसिबल नहीं होते और बिना पानी के हम जी भी नहीं सकते। तो कई कारण हैं जिस, जिन कारणों की वजह से पानी को क्या बोला जाता है, मॉलिक्यूल ऑफ लाइफ। ओके, तो सर्वाइविंग विदाउट वाटर, पानी के बगैर जीना, वाटर इज इम्पॉसिबल, बगैर पानी के जीना पॉसिबल नहीं है। No animal, no animal and plant, plants are also living organism. Okay, plant और animal can not sustain life, life जी ही नहीं सकते विदाउट पानी, विदाउट वाटर, पानी के सिवाय ये लाइफ जी नहीं सकते। We can not even imagine our life और सस्टेनिंग लाइफ, लाइफ जीना हम इमेजिन भी नहीं कर सकते बिना पानी के। ओके, तो animal, animal and, uh, water is possible. Okay, uh, without water, animal and water is, uh, animal and plant, sorry इधर है ना वो, उसके बाद animal and, uh, plant bodies are made up of water. मतलब जो बॉडी में बॉडी होती है एनिमल की रहने दो कि प्लांट के रहने दो, मैक्सिमम उसमें क्या होता है, पानी होता है। क्या होता है, पानी होता है। तो all the reactions in the, uh, water is possible due to water. Okay, all the reaction in living organism ऐसा बोलेंगे। ओके, ठीक है ना, all the reaction in living organism, living organism उसमें प्लांट भी आ गए और एनिमल भी आ गए, कैन नॉट बी पॉसिबल, या फिर all the, uh, reaction in living organism is possible due to water. तो सारे जो रिएक्शन हो रहे हैं, रेस्पिरेशन हो रहा है, डाइजेशन हो रहा है, या जो कुछ भी हो रहा है, ह्यूमन बॉडी रहने दो कि, uh, एनिमल बॉडी रहने दो, एनिमल बॉडी रहने दो कि प्लांट बॉडी रहने दो, सारे रिएक्शन किसकी वजह से पॉसिबल है, पानी की वजह से पॉसिबल है। ठीक है, तो आइए अब पानी, uh, सॉरी पॉल्यूशन, Water Pollution के डेफिनेशन को डिटेल में समझते हैं। अब सबसे पहले तो आपको Water Pollution कंसेप्ट को अच्छे से समझना होगा, जिसकी वजह से आपको आगे की सारी चीजें बहुत अच्छे से समझ आएँगी। तो Water Pollution बेसिकली होता क्या है? तो Water Pollution की वजह से क्या होता है, कई बार पानी अनक्लीन हो जाता है या कुछ अनवांटेड सब्सटेंस वाटर के अंदर ऐड हो जाते हैं, जिसकी वजह से पानी में टॉक्सिसिटी, ठीक है ना, पॉइंट, पानी का जो पॉइजन लेवल है या उसके अंदर की टॉक्सिसिटी है वो बढ़ जाती है। इसको क्या बोलते हैं, Water Pollution. ठीक है, तो उसको अच्छे से समझते हैं। तो Water Pollution ये जो कंसेप्ट है इसको पहले क्लियर करेंगे। Water Pollution बेसिकली होता क्या है देख लो। When water becomes unclean, अशुद्ध, ओके, अगर पानी अनक्लीन हो जाता है या टॉक्सिक हो जाता है, विषारी हो जाता है, ओके, उसमें पॉइजन आ जाता है, due to mixing of unnatural और आर्टिफिशियल पॉल्यूटिंग सब्सटेंस, जो कि अननेचुरल है, ओके, किसी, अ, स-, सीवेज है अपना रेगुलर हो, डोमेस्टिक सीवेज है, या इंडस्ट्री का अफ्लुएंट्स है, इंडस्ट्री का अनवांटेड पानी है जो कि डायरेक्टली अंदर छोड़ दिया, उसमें क्या होते हैं, कई हार्मफुल एजेंट डायरेक्टली पानी में क्या हो जाते हैं, ऐड हो जाते हैं, जिसके कारण से पानी पीने के लिए, अ, अनसेफ होता है। इसी को क्या बोला जाता है, Water Pollution. Then it is called Water Pollution. तो इसको क्या बोला जाता है, Water Pollution. इसके फैक्टर क्या क्या होते हैं आगे देखेंगे हम, उसका टेंशन मत लेना आप, ठीक है ना। तो देख लो बेटा, व्हेन वाटर बिकम अनक्लीन, अशुद्ध हो जाता है पानी, मिट्टी ऐड हो गई उसमें या कोई, कोई हेवी मेटल अंदर ऐड हो गए इंडस्ट्री के अंदर से अलग अलग प्रोसेस से, ठीक है। तो pollutants cause water to become toxic. तो पॉल्यूटेंट्स, पॉल्यूटेंट्स यानी जो पॉल्यूशन करेगा, जिसके वजह से पॉल्यूशन हो रहा है, उसको क्या बोलेंगे? पॉल्यूटेंट्स। उसको क्या बोलेंगे? पॉल्यूटेंट्स। ओके, तीन तरह के होते हैं, इसके आगे ही देखेंगे हम, टेंशन मत लेना। तो एंड अनक्लीन, अनक्लीन अशुद्ध हो जाता है। The dissolved oxygen in polluted water become less. तो जो पॉल्यूटेड वाटर होता है उसमें जो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन होता है, जो अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन होता है, वो कम होता है। ये किस वजह से होता है? मान लो ये वाटर रिसोर्स है, ओके, कोई पानी का सोर्स है। अब क्या होता है, बिकॉज ऑफ पॉल्यूशन, सपोज इसमें क्या हो गया, अलगी बढ़ गई, अलगी बढ़ गई या अलग अलग तरह के जो प्लांट है, शेवाल वगैरह जिसको हम बोलते हैं ना, वो बढ़ गए। अब ये सरफेस पे तिरेंगे, ओके, जो अनवांटेड प्लांट होते हैं ना, जिससे Water Pollution होता है, वो पानी के सरफेस के ऊपर रहेंगे। अब सरफेस के ऊपर रहेंगे तो ये सनलाइट को अंदर नहीं जाने देंगे। तो सनलाइट अगर अंदर नहीं जाएगी तो क्या हो जाएगा, नीचे वाले पानी में ऑक्सीजन ही नहीं रहेगा। तो ऑक्सीजन नहीं रहेगा तो नीचे वाले एनिमल के लिए रेस्पिरेशन के लिए ऑक्सीजन अवेलेबल नहीं होगा, तो ये मर जाएँगे। तो ये अगर मर जाएँगे तो इनका डिकम्पोजिशन होगा। तो इनका डिकम्पोजिशन कौन करेंगे? बैक्टीरिया, डिकम्पोजर्स, ओके, अलग अलग तरह के पैथोजेंस, ये क्या करेंगे, इसका डिकम्पोजिशन करेंगे। तो डिकम्पोजिशन के दौरान क्या होगा, ये पानी में जो ऑक्सीजन है वो ऑक्सीजन ये खुद डिकम्पोजिशन के लिए यूज करेंगे। तो अगर ऑक्सीजन यहाँ का यूटिलाइज होगा तो नीचे के पानी में ऑक्सीजन ही नहीं रहेगा। तो वाटर पॉल्यूट है मतलब उसका जो ऑक्सीजन लेवल है वो कम हो जाएगा, अंदर जो ऑक्सीजन डिसॉल्व है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो पॉल्यूटेड वाटर में, पॉल्यूशन वाले वाटर में ऑक्सीजन का लेवल कम होता है, ठीक है, which causes harm to the aquatic life. Aquatic life मतलब पानी के अंदर जो लिविंग ऑर्गेनिज्म रहते हैं उनके लाइफ को क्या बोलते हैं, एक्वेटिक लाइफ, या जिसको हम जू प्लैंकटन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जू प्लैंकटन। जू प्लैंकटन मतलब पानी के अंदर के जो एनिमल्स होते हैं उसको जू प्लैंकटन बोलते हैं, और पानी के अंदर के जो प्लांट होते हैं उसको फायोप्लैंकटन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फायोप्लैंकटन। तो पानी अगर पॉल्यूट हो गया तो जू प्लैंकटन और फायोप्लैंकटन दोनों को डिस्टर्ब करेगा, दोनों की लाइफ डिस्ट्रॉय हो जाएगी, ठीक है। अब उसके बाद डिसीज कॉजिंग एपिडेमिक्स। एपिडेमिक्स मतलब साथीचे रोग। साथीचे रोग मतलब जो फैल जाते हैं, जैसा कॉलेरा है, पानी के अंदर से सभी को, घर में सभी को कॉलेरा होगा, सभी ने अगर पॉल्यूटेड पानी पिया तो सबको कॉलेरा हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरह के जो साथी के रोग होते हैं जो फैलते हैं, फैलने वाले रोग, disease causing epidemics break due to pathogen, जो पैथोजन की वजह से होते हैं, और ये पैथोजन को कैरी करने का काम, ये पैथोजन को कैरी करने का काम कौन करेगा? पॉल्यूटेड वाटर। तो पॉल्यूटेड वाटर के थ्रू क्या हो जाएगी, इनकी विष बाधा होगी, हर कोई वो पॉल्यूटेड पानी पिएगा तो सबको क्या हो जाएँगे, वो डिसीज हो जाएगा। ऐसे डिसीज को बोलते हैं एपिडेमिक्स। एपिडेमिक्स जो फैलने वाले रोग होते हैं। Added to, added to water due to pollution. तो पोल्यूशन की वजह से पैथोजन पानी कैरी करेगा अलग अलग घर में, तो गाँव में सबको, मोस्ट ऑफ द पॉपुलेशन को क्या हो जाएँगे, वो डिसीज हो जाएँगे, ठीक है। उसके बाद Physical, chemical and biological changes in water are cause due to water pollution. तो Water Pollution की वजह से फिजिकल चेंजेस होंगे, उसका टेस्ट बदल जाएगा, उसका कलर बदल जाएगा। केमिकल चेंजेस, अनवांटेड केमिकल जो कि हार्मफुल है, जैसे कि हेवी मेटल हो गए या फिर किसी, अ, कार्बन के छोटे-छोटे पार्टिकल हो गए, डस्ट पार्टिकल हो गए, जो कि प्लास्टिक के छोटे-छोटे पार्टिकल हो गए जो कि अनवांटेड है, ऐसे केमिकल उसमें इंटर हो जाएंगे। या फिर बायोलॉजिकल, ठीक है ना, मतलब सपोज एक्वेटिक लाइफ डिस्टर्ब हो गई तो अंदर क्या हो जाएगा, डिकम्पोजिशन स्टार्ट हो जाएगा। तो डिकम्पोजिशन स्टार्ट हो गया तो वो जो बॉडी है, प्लांट बॉडी है या एनिमल बॉडी है, वो पानी के अंदर ही डिकम्पोज होगी, तो बायोलॉजिकल चेंजेस भी उसके अंदर हो जाएंगे, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, जो पॉल्यूटेंट्स होते हैं, पॉल्यूटेंट्स माने जो पॉल्यूशन करवा रहे हैं, वो तीन टाइप के होते हैं। वो तीन टाइप क्या होते हैं अभी देखते हैं डिटेल में। पॉल्यूटेंट्स माने जिसके वजह से पॉल्यूशन होता है, तो वाटर का पॉल्यूशन करवाते हैं ऐसे, उसको बोलेंगे वाटर पॉल्यूटेंट्स। तो वाटर पॉल्यूटेंट्स बेसिकली तीन टाइप के होते हैं। कौन कौन से? बायोलॉजिकल पॉल्यूटेंट्स। कौन कौन से? Biological pollutants number one. Number two inorganic pollutants. Inorganic मतलब जिसमें कार्बन नहीं होता उसको क्या बोलते हैं? इनऑर्गेनिक। और जिसमें कार्बन होता है उसको क्या बोलते हैं? ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स। तो Water Pollution का जो कॉज होता है, जिसके वजह से Water Pollution होगा, वो तीन तरह के हो सकते हैं। एक तो bio-, biological pollutant like algae, algae ये प्लांट होते हैं, bacteria, bacteria, okay, virus, virus क्या होते हैं? Virus are nor, neither living neither non living. Virus एक ऐसा, अम, ऑर्गेनिज्म है या फिर इसको वायरस एक ऐसा कंपोनेंट है जो दूसरे, दूसरे बॉडी में इंटर होने के बाद एक्टिवेट हो जाता है और उसमें सेल डिवीजन होके वो मल्टीप्लाई होते हैं। जैसे कोरोना वायरस, जब वो किसी सरफेस पे रहेगा तो वो डेड है, लेकिन हमारे बॉडी के अंदर अगर चलेगा वो तो एक्टिवेट हो जाएगा और एक्टिवेट होके फिर हमारे न्यूट्रिशन यूज करके वो मल्टीप्लाई होता है, एक के दो, दो के तीन, तीन के हजार, और बहुत ही फास्टली मल्टीप्लाई होता है और बहुत ही हार्मफुली हमारे बॉडी को वो अफेक्ट करता है। तो ऐसे को क्या बोलेंगे? वायरासाइड। पैरासाइट, पैरा वायरस, सॉरी, पैरासाइट मतलब परजीवी, तो दूसरे के बॉडी का न्यूट्रिशन खा लेते हैं, जैसे गेचड़ी होती है ना, प्लांट के बॉडीज के ऊपर रहती है, तो ओके, तो पैरासाइट के दो टाइप होते हैं, एंडो एंड एक्टो। एंडो माने जो बॉडी के अंदर जाके एक्टिवेट हो जाते हैं, एक्टो माने जो बॉडी के ऊपर एक्टिवेट हो जाते हैं, ठीक है ना। तो पैरासाइट मतलब दूसरे के न्यूट्रिशन खा के उस पे जीने वाला, इसमें कोई प्रोसेस नहीं होती। तो ये सारे जो, अ, पोल्यूशन करेंगे उसको क्या बोलेंगे? बायोलॉजिकल पॉल्यूटेंट्स। तो ये कैसे करेंगे पोल्यूशन? मान लो ये वाटर रिजर्वायर है या फिर पानी का, अ, कुछ लेक है या नदी है सपोज, ओके, तो इसमें क्या हो जाएगा, अलगी फास्टली ग्रो हो जाएगी, इस तरह से इसके सरफेस पे जमा हो जाएगी। तो अलगी अगर इसके ऊपर जमा हो गई तो जो सनलाइट है वो नीचे नहीं जा सकती, तो सनलाइट और एयर अगर नीचे नहीं जाएगी तो इसमें का जो ऑक्सीजन लेवल है वो खत्म हो जाएगा। कैसे खत्म हो जाएगा? सारा ऑक्सीजन तो ये अलगी यूज कर लेगी, तो नीचे वाले का पानी का ऑक्सीजन लेवल खत्म हो जाएगा। ऑक्सीजन लेवल खत्म हो जाएगा तो इसमें जो एक्वेटिक एनिमल्स है, छोटे-छोटे फिशेस है या हाँ, जू प्लैंकटन है, छोटे छोटे एनिमल कई तरह के होते हैं, ओके, ये सब मर जाएंगे। तो मरने के बाद उनकी जो डेड बॉडीज होगी उनका डिकम्पोजिशन होगा, तो उनके डिकम्पोजिशन के लिए जो बैक्टीरिया है वो रहा सहा ऑक्सीजन भी यूज कर लेंगे, तो ये पानी में ऑक्सीजन रहेगा क्या? नहीं। तो इस तरह से ये पानी क्या हो जाएगा? पॉल्यूट हो जाएगा। तो इस तरह से बायोलॉजिकल पॉल्यूटेंट पानी को पॉल्यूट करते हैं। उसके बाद आते हैं इनऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट। इनऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट माने सस्पेंडेड पार्टिकल जो कि डिसोसिएट नहीं होते पानी के अंदर, जैसे कि, अम, अ, सैंड, सैंड यानी रेती, रेती वाळू, छोटे छोटे पार्टिकल, डस्ट यानी धूल के पार्टिकल, सॉइल यानी मिट्टी के पार्टिकल, अलग अलग तरह के साल्ट। समंदर का पानी हम क्यों नहीं पी सकते? उसमें जो साल्ट का प्रोपोर्शन रहता है, साल्ट का अमाउंट रहता है, वो बहुत ज्यादा रहता है। कंपाउंड्स लाइक आर्सेनिक, अभी आर्सेनिक कहां से आया सर? ये इंडस्ट्रियल वेस्ट से आएगा। अगर इंडस्ट्रियल इफ्लुएंट, ओके, मतलब इंडस्ट्री का जो पॉइजनस पानी होता है, जो यूज्ड वाटर होता है, डायरेक्टली अगर आप फ्रेश वाटर रिसोर्सेस में छोड़ दोगे तो उसमें से आर्सेनिक जो कि बहुत डेंजरस होता है ह्यूमन बॉडी के लिए, कैडमियम ये भी बहुत विषारी होता है, टॉक्सिक होता है, लीड ये तो बहुत ज़्यादा टॉक्सिक होता है, मर्क्यूरी, उसके बाद traces of radioactive material. हम, अ, कुछ चैप्टर में पहले ये पढ़ रहे थे क्या, अ, न्यूक्लियर पावर प्लांट। तो न्यूक्लियर पावर प्लांट में हमने देखा तो न्यूक्लियर वेस्ट जो होता है, जो रेडियो एक्टिव मटेरियल होता है, ये बहुत ही हार्मफुल होता है, कार्सिनोजेनिक होता है, कार्सिनो, इससे कैंसर हो सकता है, ठीक है। तो ये इनऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स हो गए। और ऑर्गेनिक माने जिसमें, अ, कार्बन होगा, जैसे वीडीसाइड, वीडीसाइड मतलब घास, घास को मारने वाला वीडीसाइड, तणनाशक, मराठी में क्या बोलते हैं उसको, तणनाशक। वीडीसाइड मतलब घास को मारने वाला, ओके। वीड मतलब unwanted plant, unwanted plants are called as weeds. तो अनवांटेड को मारने के लिए वीडीसाइड्स, जो वीडीसाइड्स हम यूज करते हैं ना, तो उससे जो पॉल्यूशन हो रहा है। इंसेक्टिसाइड, इंसेक्ट मतलब कीटक, कीटक, कीड़े, छोटे छोटे कीड़े, उनको मारने के लिए जो केमिकल हम यूज करेंगे उसको बोलेंगे इंसेक्टिसाइड। फर्टिलाइजर, फर्टिलाइजर जैसे कि आपको पता है यूरिया, यूरिया एक फर्टिलाइजर है। यूरिया का फॉर्मूला क्या होता है, एन एच टू, एन माने नाइट्रोजन, एच माने hydrogen, N H two dash C O dash N H two, this is formula for urea. अलग अलग तरह के फर्टिलाइजर होते हैं, अमोनियम फॉस्फेट, कैल्शियम फॉस्फेट, इस तरह के जो फर्टिलाइजर होते हैं वो उससे क्या होता है, अगर उसको एक्सेसिव अमाउंट पे यूज करेंगे तो Water Pollution हो सकता है। सीवेज, सीवेज मतलब डोमेस्टिक सीवेज, हमारे घर का जो पानी है, गटर का जो पानी है, या हमारे बाथरूम का वगैरह जो हम कपड़े वगैरह धोने के लिए या घर के बर्तन वगैरह धोने के लिए जो पानी हम यूज करते हैं उसको डायरेक्टली अगर फ्रेश वाटर रिसोर्सेज में छोड़ देंगे तो उसका पॉल्यूशन हो जाएगा। ऐसे ही इंडस्ट्री का जो वेस्ट वाटर होता है उसको इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट बोल देंगे। तो ये सारे क्या है, ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट है। तो जिसके वजह से पॉल्यूशन होता है उसको बोलते हैं पॉल्यूटेंट्स। तो वाटर को पॉल्यूटेंट्स तीन तरह के फैक्टर करते हैं, बायोलॉजिकल पॉल्यूटेंट्स, इनऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स और ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स। अब इसके बाद हम देखेंगे कॉजेस ऑफ Water Pollution, ठीक है। अब Water Pollution होता किस वजह से है, तो इसको बोलेंगे कॉजेस ऑफ Water Pollution. तो ये दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं Natural कॉजेस और दूसरा होता है Man Made Causes. तो पहले हम Natural कॉजेस पढ़ेंगे। तो Natural कॉजेस कितने हैं? There are seven natural causes, ठीक है। तो कॉजेस ऑफ Water Pollution, तो पानी को अनक्लीन करना, अनफिट करना for usable purpose, that is called as Water Pollution. और Water Pollution दो तरीकों से हो सकता है। पहला तरीका है Natural कॉजिंग और उसके effect. Natural causing water pollutants कौन कौन से हैं?
और उसके इफेक्ट क्या-क्या होते हैं। तो सबसे पहले आता है number one, aquatic weeds. Aquatic weeds, weeds माने अनवांटेड प्लांट। वीड किसको बोलेंगे? अनवांटेड प्लांट को, प्लांट को, unwanted plant, unwanted plants like algae, like algae, इसको भी डिस्कस करेंगे। तो अगर ये अनवांटेड प्लांट बहुत ज्यादा ग्रो हो गए along the surface of water, तो सरफेस ऑफ वाटर पे रहेंगे तो नीचे वाले पानी में वो ना तो सनलाइट जान देंगे ना ही ऑक्सीजन जान देंगे, और पानी का सारा ऑक्सीजन वो खुद यूज कर लेंगे। तो पानी का ऑक्सीजन लेवल क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। तो chemically polluted water means oxygen level उसमें क्या होगा? कम होगा, ठीक है। तो unwanted aquatic weeds, aquatic weeds मतलब अनवांटेड एक्वेटिक प्लांट, प्लांट की वजह से क्या हो जाएगा? आ, पानी के अंदर का ऑक्सीजन लेवल कम हो जाएगा। ऑक्सीजन लेवल कम हो जाएगा तो अनफिट हो जाएगा वो यूज के लिए, ड्रिंकिंग के लिए, ठीक है। तो चेंज इन Natural कैरेक्टर, तो उसके कैरेक्टर बदल जाएंगे। तो ऐसे पानी को हम पी सकते हैं क्या? नहीं। तो वो पोर्टेबल रहेगा क्या? पोर्टेबल मतलब, आ, ड्रिंकेबल पानी वो नहीं रहेगा, पोर्टेबल नहीं रहेगा वो पानी, उसको पी नहीं सकते। और उसका इट्रोफिकेशन हो जाएगा। इट्रोफिकेशन माने मान लो आपने क्या कर दिया, जो सेवेज होता है, सेवेज मतलब घर का पानी डायरेक्टली उसमें छोड़ दिया, तो उसका न्यूट्रिशन लेवल बढ़ जाएगा, पानी का न्यूट्रिशन लेवल बढ़ जाएगा। इस वजह से क्या हो जाएगा, उसका न्यूट्रिशन लेवल अगर बढ़ गया तो उसमें प्लांट की ग्रोथ बहुत ज्यादा हो जाएगी, प्लांट की ग्रोथ बहुत ज्यादा हो जाएगी। तो ज्यादा ग्रोथ होगी तो ऑक्सीजन का यूज ज्यादा होगा, ऑक्सीजन का यूज ज्यादा होगा तो पानी के अंदर का सारा ऑक्सीजन खत्म हो जाएगा। तो पानी के अंदर का ऑक्सीजन लेवल अगर कम हो गया तो उसको बोलते हैं यूट्रोफिकेशन। क्या बोलते हैं? यूट्रोफिकेशन, ठीक है। तो लिमिटेड, लिमिट से ज्यादा अगर अंदर प्लांट्स बढ़ गए, मतलब एक्वेटिक वीड्स अगर बढ़ गए, एक्वेटिक अनवांटेड प्लांट्स अगर बढ़ गए, तो बेसिकली होता क्या है, पानी का ऑक्सीजन लेवल कम हो जाएगा और ऐसा पानी पॉल्यूटेड रहेगा, उसको हम यूज नहीं कर सकते। सेकंड वन, डिकम्पोजिंग मैटर। अब देख लो, जैसे ही ऑक्सीजन लेवल पानी का कम हो गया तो उसके अंदर के जो एक्वेटिक लाइफ है वो मर जाएगी, अंदर के जो फिशेस है या छोटे-छोटे एनिमल है वो मर जाएंगे। मरने के बाद उनकी बॉडी सड़ना शुरू करेगी, डिकम्पोज होना शुरू करेगी। तो जब डिकम्पोज होगी तो डिकम्पोज होने के बाद decomposing bodies, dead animals and plant, तो अंदर के जो प्लांट है जिनको ऑक्सीजन नहीं मिलने के कारण जो मर गए हैं वो डिकम्पोज होना शुरू करेंगे और उसमें से क्या होता है, कुछ हार्मफुल गैसेस या पॉइजनस गैसेस या पॉइजनस हार्मोन्स वगैरह वो रिलीज करते हैं, तो वो क्या करेंगे, पानी को पॉल्यूट कर देंगे। उसके बाद मड या स्लज, स्लज बोले तो इसको मराठी में गाड़ बोलते हैं। गाड़ मतलब जो मिट्टी पानी में बह के आकर जमा हो जाती है बॉटम में, उसको गाड़ बोलते हैं। मड मनी यानी चिखल, कीचड़, कीचड़, ठीक है ना। तो मड के वजह से क्या हो जाता है, कई बार रिवर की डायरेक्शन चेंज हो जाती है या जो रिवर बैंक होता है वो फैल जाता है, ठीक है ना। नीचे सारी मिट्टी जमा होने से पानी फैल जाता है, उसकी डायरेक्शन चेंज हो जाती है और गांव में पूरा पानी घुस जाता है, उसको फ्लड सिचुएशन बोलते हैं, ठीक है। तो प-, मिट्टी ज्यादा होने से, गाड़ ज्यादा होने से क्या होता है, रिवर करंट, रिवर करंट मतलब करंट मतलब जो पानी बह रहा है, जिस डायरेक्शन में बह रहा है, पानी का प्रवाह पानी का बहना, river current changes due to sludge, sludge के वजह से पानी के अंदर मिट्टी ज़्यादा हो जाने के कारण उसका जो पानी के बहने की डायरेक्शन है ऐसी होने के बजाय ऐसे गांव में घुस जाएगा पानी वो, ठीक है। कॉजेस डाइवर्जेंट ऑफ करंट, तो पानी जिस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है वो चेंज हो जाएगी और पानी खेतों में घुस जाएगा या फिर गाँव में घुस जाएगा। अगर खेतों में घुस गया तो सारा अनाज बहा ले जाएगा, या जो मिट्टी होती है खेत के अंदर की बहुत ही सॉफ्ट होती है, जल्दी बह जाएगी उसके साथ, तो उससे क्या हो सकता है, सॉइल इरोजन हो सकता है। उसको ज़मीनी धूप बोलते हैं, जो मिट्टी के ऊपर की परत होती है ना, जो कि हाईली, अ, सुपिक होती है, जिसमें अच्छी तरह से, अ, अनाज या पेड़ उग सकते हैं, वो मिट्टी को बहा के ले जाएगा, ब्लैक मिट्टी को, ठीक है। उसके बाद सॉइल इरोजन, तो ठीक है वही होगा, सॉइल इरोजन होगा। तो सॉइल इरोजन माने बारिश के पानी के साथ मिट्टी के ऊपर की जो परत होती है उसके नीचे क्या होता है, रॉक होता है, खड़क होता है, ओके। तो रॉक के अंदर पेड़ बढ़ नहीं सकते, मिट्टी चाहिए, बारीक मिट्टी चाहिए। तो पानी के साथ अगर सारी मिट्टी बह गई तो उसको बोलते हैं सॉइल इरोजन। तो सॉइल इरोजन जब होगा तो पानी के साथ साथ सारी मिट्टी बह जाएगी और मिट्टी के साथ साथ मिट्टी के अंदर के biotic as well as abiotic factor बह जाएंगे। बायोटिक माने लिविंग फैक्टर, लिविंग फैक्टर माने अलग अलग तरह के अंदर लिविंग फैक्टर होते हैं, जैसे कि, अ, नेमेटोड्स। नेमेटोड्स मतलब मिट्टी के अंदर के जो कीड़े होते हैं, जो ऑर्गेनिज्म होते हैं, छोटे छोटे कीड़े, वो बह जाएंगे, वो बायोटिक फैक्टर में आएंगे। अबायोटिक फैक्टर माने मिट्टी या फिर उसके अंदर के जो ऑर्गेनिक मटेरियल होंगे, जैसे कार्बन होगा, कोयला होगा या फिर फोसाइल फ्यूल्स होंगे, वो बह जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें बह जाके पानी के अंदर ऐड हो जाएंगे, जिसकी वजह से Water Pollution हो जाएगा। उसके बाद फंगाई एंड बैक्टीरिया, ठीक है। तो जो ऑर्गेनिक मटेरियल होगा, ऑर्गेनिक मैटर होगा, उसके ऊपर फंगाई और बैक्टीरिया की ग्रोथ होगी, डिकम्पोजिशन होगा ना, तो डिकम्पोजिशन कौन करेगा, फंगाई करेगा और बैक्टीरिया करेगा, डिकम्पोजर्स करेंगे। जो बॉडी को डिकम्पोज करती है उसको डिकम्पोजर बोलते हैं। तो बेस्ट डिकम्पोजर क्या है, फंगाई, जो दूसरे के बॉडी पे ग्रो करता है। तो ऑक्सीजन लेवल पानी का कम हो गया, अंदर के जो लिविंग ऑर्गेनिज्म थे वो मर गए, तो मरने के बाद उसके ऊपर फंगाई बढ़ना शुरू हो जाएगा, जो बुरशी लगती है ना, बुरशी या बैक्टीरिया बढ़ना उस पर शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी क्या करेंगे, हार्मफुल हार्मोन्स रिलीज करेंगे या डिकम्पोजिशन की वजह से जो पॉइजनस गैसेस वो रिलीज करेंगे, जिससे पानी क्या हो जाएगा, पॉल्यूट हो जाएगा। उसके बाद अलगी, अलगी माने जो अनवांटेड प्लांट होता है, इसकी ग्रोथ बहुत फास्ट होती है और ये सारे सरफेस पे फैल जाता है। तो सरफेस पे जब ये फैल जाएगा तो ना सनलाइट को अंदर जाने देगा, ना एयर को, ऑक्सीजन को अंदर जाने देगा। तो नीचे वाले पानी का ऑक्सीजन लेवल क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, और खुद ये पानी का सारा ऑक्सीजन फोटोसिंथेसिस के लिए यूज कर लेगा। तो ऐसे वो ऑक्सीजन लेवल कम कर देगा। तो एक्सेसिव अलगी ग्रोथ, जो अगर पानी में एक्सेसिव अलगी का ग्रोथ हो गया तो ये पानी को पॉल्यूट कर देगा। कैसे, उसमें का ऑक्सीजन लेवल कम करके, ओके। अब पानी के साथ, रेन वाटर के साथ क्या होता है, पानी के अंदर, मिट्टी के अंदर के जो छोटे-छोटे कीड़े होते हैं, जो बैक्टीरिया होते हैं, उसको नेटामेट्स नेमेटोड्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, नेमेटोड्स। तो रे, पानी के, अ, मिट्टी के, सॉरी, रेन वाटर के साथ, बारिश के पानी के साथ क्या होता है, अ, नेमेटोड्स। नेमेटोड्स क्या होता है, मिट्टी के अंदर के जो नेमेटोड्स होते हैं पानी के अंदर बहते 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 कहाँ चले जाते हैं, वो वाटर रिजर्वायर में चले जाते हैं, और उससे भी क्या हो जाता है, पोल्यूशन हो जाता है, ठीक है। तो Natural pollutants कौन कौन से हैं, एक्वेटिक वीड्स, उसके बाद डिकम्पोजिंग मैटर, मड या sludge, soil erosion, fungi and bacteria, algae और नेमेटोड्स, ठीक है। अब मैन मेड फैक्टर समझते हैं, आइए।
Water pollution करवाने वाले दो तरह के फैक्टर होते हैं, एक होते हैं Natural, एक होते हैं मैन मेड। तो Natural हम देख चुके हैं, अब मैन मेड कवर करेंगे, ठीक है। तो Man Made Causes और उसका इफेक्ट क्या होगा, तो देख लो। सबसे पहले तो डोमेस्टिक सीवेज, जो घरगुती सांड पानी होता है ना, मतलब जो होम में हम यूज़ करते हैं पानी, अ, कपड़े धोया हुआ पानी या फिर बर्तन धोने वाला पानी, तो ये सारा जो पानी होता है हम नाली में छोड़ देते हैं। नाली जाती है गटार में, और गटार कहाँ जाता है? <laughs> सोर्स ऑफ प्योर वाटर में, मतलब लेक में चला जाएगा या फिर नदी में छोड़ देंगे उसको, रिवर में छोड़ देंगे, या जो हमारे गांव का बड़ा सा लेक होगा उस लेक में डायरेक्टली उसको किसी भी तरह का ट्रीटमेंट किए बिना छोड़ दिया जाता है। तो सारे पॉल्यूटिंग एजेंट इनडायरेक्टली जाके उस, अ, जो सोर्स ऑफ वाटर होता है, फ्रेश सोर्स होता है, उसमें ऐड हो जाएगा और पानी क्या हो जाएगा, पोल्यूट हो जाएगा। तो ये बिगेस्ट रीजन होता है। तो डोमेस्टिक वाटर जो होता है, तो घरगुती पानी जो होता है, from village and cities causes water pollution. अगर इसको डायरेक्टली आप, अ, सोर्स ऑफ वाटर में छोड़ दोगे, लेक में, रिवर में, पॉन्ड में छोड़ दोगे, तो इससे Water Pollution हो जाएगा। तो घर में से जो पानी बाहर जाता है, जो हम रेगुलर यूज का जो पानी बाहर जाता है उसको डोमेस्टिक सीवेज बोलते हैं। ऐसे ही अगर वो इंडस्ट्री का होगा तो उसको इंडस्ट्रियल इफ्लुएंट बोलते हैं। अब गवर्नमेंट ने अलग-अलग तरह के नियम बनाए हैं, लेकिन उसको कोई फॉलो नहीं करता, या फॉलो करने का सिर्फ दिखावा करते हैं, या फिर उसको अधूरा सा ट्रीटमेंट करके ही उसको छोड़ देते हैं, बिकॉज उसमें एक्सेसिव मनी क्या होता है, खर्च हो जाता है, ठीक है। तो इफ्लुएंट कंटेन वेरियस केमिकल्स, तो जो इंडस्ट्री का इफ्लुएंट होता है ये बहुत हार्मफुल होता है, डोमेस्टिक सीवेज से ज़्यादा इंडस्ट्रियल इफ्लुएंट हार्मफुल होता है, बिकॉज उसमें पॉइजनस, अ, कंपोनेंट बहुत ज़्यादा होते हैं, केमिकल्स होते हैं अलग-अलग तरह के, अलग-अलग तरह के फाइबर्स होते हैं, तरह-तरह की बीमारियां इनसे हो सकती हैं। इसमें मर्क्यूरी होता है जो कि बहुत ही पॉइजनस होता है, इसमें लीड होता है बहुत ज़्यादा पॉइजनस होता है, पिगमेंट्स होते हैं, पिगमेंट्स माने इसको मराठी में रंग द्रव्य बोलते हैं, अलग-अलग तरह के कलर्स, ये सारी चीज़ें इंडस्ट्री में से जो बाय प्रोडक्ट में से निकलती है, या फिर रेडियो एक्टिव, अ, अलग-अलग तरह के वेस्ट है, या बहुत ही हेवी मेटल्स है, ये सारे इसमें होते हैं। अगर ये हमारे, अ, फूड चेन में घुस गए, मतलब हमारे फूड के अंदर चले गए, तो इससे जेनेटिक डिसऑर्डर्स हो सकते हैं, ओके, जिसका कोई ट्रीटमेंट नहीं होता। उसके बाद ऑयल स्पिलेज, स्पिलेज माने गलती, लीकेज हो जाना, ऑयल का लीकेज होना। अब देखो ऑयल प्यूरिफिकेशन के जो प्लांट होते हैं बेसिकली कहां पर होते हैं, वो समंदर के अंदर होते हैं या किसी वाटर रिसोर्सेस के अंदर होते हैं। तो वहां पर ऑयल प्योर किया जाता है और प्योर करके उसको शिप के जरिए कैरी किया जाता है। तो कुछ एक्सीडेंट हो गया या फिर उसको हम क्या करते हैं, वाटर, अ, ऑयल टैंक को वहां पर वॉश करते हैं। ऑयल टैंक को अगर धोगे तो वो धो के पानी वहीं पर ही फेंक दिया जाता है, तो उससे क्या हो जाता है, पानी में ऑयल का परसेंटेज बढ़ जाता है, जिससे, अ, अ, पानी क्या हो जाएगा, इम्प्योर हो जाएगा। Okay, so during transportation, transportation मतलब एक जगह से दूसरे जगह ऑयल को ले जाते वक्त, अ, स्पिलेज, गलती हो जाएगी, लीकेज हो जाएगा, spillage of crude oil, crude oil leakage हो जाएगा और उससे क्या हो जाएगा, पानी पोल्यूट हो जाएगा। या फिर आप क्या करोगे, उस टैंकर को जिस टैंकर में, अ, ऑयल लेके जा रहे हो उसको अगर क्लीन करोगे तो कुछ लगा हुआ ऑयल अंदर का पानी में जैसे कि वैसा भेज दिया जाएगा। या एक्सीडेंट हो गया, कुछ एक्सीडेंट हो गया तो प्लांट में अगर एक्सीडेंट होगा तो सारा ऑयल पानी के ऊपर फैल जाएगा। तो ऑयल अगर पानी के ऊपर फैल गया तो वो वो जो ऑयल है उसकी डेंसिटी कम होने के कारण वाटर सरफेस पे वो ऊपर रहेगा। ऊपर रहेगा तो क्या करेगा वो, ना तो एयर को अंदर जाने देगा, ना ही क्या करेगा सनलाइट को अंदर जाने देगा। तो अगर वो सनलाइट को ब्लॉक कर देगा तो अंदर जो फायोप्लैंक्टन है, फायोप्लैंक्टन मतलब जो पानी के अंदर प्लांट बढ़ते हैं छोटे मोटे, उसमें फोटोसिंथेसिस होगा क्या? नहीं, मतलब उसको लाइट ही नहीं मिलेगी तो वो प्लांट मर जाएंगे। प्लांट मर जाएंगे तो उस पर डिपेंडेंट जो जू प्लैंक्टन है, मतलब छोटे छोटे एनिमल्स जो उस प्लांट को खा के जी रहे थे वो मर जाएंगे। अब वो मर जाएंगे, दोनों डिकम्पोज होना शुरू होंगे, डिकम्पोजिशन होगा, अलग अलग तरह का ऑर्गेनिक मैटर, पॉइजनस गैसेस, अलग अलग तरह का वेस्ट, अलग अलग तरह के अलगी, अलग अलग तरह के बैक्टीरिया उसके अंदर आ जाएंगे और सारा पानी क्या हो जाएगा, पॉल्यूट हो जाएगा। तो इस तरह से ये काफ़ी डेंजरस होता है। उसके बाद यूज ऑफ फर्टिलाइजर। फर्टिलाइजर मतलब खत, जो हम फर्टिलाइजर ज़मीन की उत्पादन क्षमता बढ़ाने के लिए जो हम एडिशनली ऐड करते हैं उसको फर्टिलाइजर बोलते हैं। जैसे कि यूरिया का फॉर्मूला अभी मैंने बताया था आपको, N H two dash C O dash N H two. तो इसमें बेसिकली क्या होता है, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पोटेशियम होता है। तो ये डायरेक्टली हम इनहेल नहीं कर सकते। या फिर क्लोरीन, कार्बोनेट कंटेनिंग पेस्टिसाइड, जो पेस्टिसाइड मतलब कीटकनाशक, कीटकनाशक, कीटक को या किसी कीड़े को, प्लांट के ऊपर के कीड़े को मारने के लिए उस पर कुछ स्प्रे किया जाता है, फवारा जाता है। अगर इसको एक्सेसिव आप यूज करोगे तो बारिश होगी, बारिश होने के बाद बारिश के साथ वो पेस्टिसाइड बह जाएगा और बह के डायरेक्टली कहाँ चले जाएगा, वो वाटर रिजर्वायर में, पानी के साठे में डायरेक्टली वो ऐड हो जाएगा और जिसके कारण पानी के साथ वो बह जाएगा और वाटर रिसोर्सेस में इंटर हो जाएगा और इस वजह से क्या होता है, Water Pollution हो जाएगा। अब lastly other man made reasons, सारे मैन मेड ही है, अदर मैन मेड रीजंस क्या, पोल्यूशन बाय ह्यूमन एक्सक्रीटा। कई लोग होते हैं क्या करते हैं, जो हमारा टॉयलेट होता है उसका पानी डायरेक्टली कहां पर छोड़ देते हैं, जो पानी हम ड्रिंक के लिए तालाब में जिसका पानी हम यूज करते हैं पीने के लिए उसमें छोड़ देते हैं। तो एक्सक्रीटा माने जो ह्यूमन बॉडी का वेस्ट होता है, एक्सक्रीटरी सिस्टम होती है। एक्सक्रीटरी सिस्टम माने किडनी के अंदर से जो यूरिन बाहर चले जाता है उसको एक्सक्रीटरी सिस्टम बोलते हैं। अब ये सिस्टम क्या करेगी, बॉडी के अंदर के जो नाइट्रोजनस वेस्ट है उसको एक्सक्रीट करेगी। अब ये हम डायरेक्टली पीने के पानी में छोड़ देंगे तो वो एक्सक्रीटा, वो यूरिन अगर पानी में चला गया तो उससे पॉल्यूशन हो सकता है, उससे अलग अलग तरह की बीमारियां हो सकती है। अब जो रूरल एरिया होता है उसमें जो लोग होते हैं वो क्या करते हैं, डायरेक्टली जो क्लॉथ होते हैं वो पानी के अंदर धोते हैं, पानी के अंदर धोते हैं। जो तो जो आप आ, सोप यूज़ करोगे या डिटर्जेंट यूज़ करोगे तो उसके अंदर चले जाएगा, पानी पॉल्यूट हो जाएगा। उसके बाद decomposition of hemp and flax, flax माने अंबाड़ी, हेम्प माने एक टाइप होता है प्लांट का, उसके अगर डिकम्पोजिशन हो गए पानी के अंदर तो उससे अलग अलग तरह के पॉइजनस गैसेस वगैरह जनरेट होंगे, उसका डिकम्पोजिशन होगा और उससे भी आ, आ, क्या हो सकता है, वाटर पॉल्यूट हो सकता है। उसके बाद डिस्पोजल ऑफ ऐश, ओके, तो हमारे इंडिया में एक संस्कृति होती है कि जो हड्डियाँ होती है, ओके, जब आदमी मर जाता है, मरने के बाद उसको जलाया जाता है तो उसकी जो अस्थि विसर्जन बोलते हैं, जिसको हड्डियां या ऐश होती है, राख होती है, उसको पानी के अंदर विसर्जित किया जाता है, तो इससे भी क्या होता है, Water Pollution हो सकता है। ठीक है, अब उसके बाद floral offering to the god, तो क्या होता है, कई बार हम भगवान को क्या करते हैं, फूल बहाते हैं पानी के अंदर, तो इससे भी क्या होता है, Water Pollution हो जाता है। फूल जो होते हैं वो अंदर जाके डिकम्पोज होंगे, फिर डिकम्पोजिशन से क्या होगा, Water Pollution होगा। उसके बाद कई बार क्या होता है, गर्म पानी जो होता है थर्मल पावर प्लांट में, अब थर्मल पावर प्लांट में क्या किया जाता है, पानी को गर्म करके इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाती है। कैसे टेंथ में हम पढ़ेंगे उसका टेंशन नहीं लेना, लेकिन थर्मल पावर प्लांट का जो गर्म पानी होता है, ये गर्म पानी डायरेक्टली हम क्या करते हैं, Natural रिजर्वायर में छोड़ देते हैं। तो Natural रिजर्वायर में अगर इसको छोड़ देंगे आप तो उसमें क्या होगा, अलग-अलग तरह का पॉल्यूशन हो सकता है। Okay, so these are the natural factor. अब फाइनली अब क्या बच गया इसमें, इफेक्ट्स ऑफ Water Pollution, वो भी कंटिन्यू कर देंगे। इस तरह से हमारा Water Pollution कंप्लीट हो जाएगा। अलग-अलग तरह के कॉजेज तो हमने देख लिए, मैन मेड भी देख लिए और Natural भी देख लिए, लेकिन Water Pollution से होता क्या है बेसिकली, उसके क्या इफेक्ट होते हैं। ओके, बैड ही इफेक्ट होंगे, पॉल्यूशन के इफेक्ट क्या होंगे, खराब ही होंगे, ओके, नुकसानदेह ही होंगे। तो ठीक है, देखते हैं effect of Water Pollution. तो तीन तरह के इफेक्ट है इसके। नंबर वन, पहला जो इफेक्ट है, effect of polluted water on human being. तो आदमी के ऊपर इसका क्या इफेक्ट होता है, तो अगर आप पॉल्यूटेड पानी पियोगे तो डेफिनेटली आपको डिसीज होगा, आपको कोई, कोई बीमारी होगी। तो कौन-कौन सी बीमारी हो सकती है, हेपेटाइटिस, जिसको हम काविड बोलते हैं, कॉल बोलते हैं, जिसमें पीला पड़ जाता है आदमी। ओके, उसके बाद टाइफाइड, इसमें बहुत ज़्यादा बुखार होती है, अ, कमजोरी हो जाती है आदमी को। कॉलेरा, कॉलेरा मतलब लूज मोशन वगैरह होता है, ये पानी की वजह से होने वाले डिसीज है। या फिर स्किन डिसीज, स्किन खराब हो जाना, ओके, स्किन खराब हो जाना, ये भी क्या होता है, पानी, Water Pollution की वजह से होता है। या elements of liver, okay, liver की बीमारी होना या किडनी की बीमारी होगा। ऑब्वियसली किडनी किससे रिलेटेड है, बॉडी के अंदर के पानी को प्यूरिफाई करने के। अगर आप पॉल्यूटेड पानी पीते रहोगे तो किडनी का काम बढ़ जाएगा, उसकी बीमारी हो जाएगी, लीवर की बीमारी हो सकती है, ब्रेन के अलग-अलग तरह के रोग आपको हो सकते हैं, या फिर आपके बोन्स डिफॉर्मिटीज हो जाएंगे, बोन आपके, अ, खराब हो सकते हैं, झिस सकते हैं, ओके, या फिर आपको हाइपरटेंशन हो सकता है, हाइपरटेंशन, ब्लड प्रेशर वगैरह, इस टाइप की बीमारीज आपको हो सकती है। तो ह्यूमन बींग्स को इस तरह से पॉल्यूटेड वाटर अफेक्ट करेगा। उसके बाद सेकंड वन है इफेक्ट ऑन इकोसिस्टम। अब इकोसिस्टम एक बहुत बड़ी ब्रांच है, अब एक वर्ड में उसको मैं आपको डिफाइन नहीं कर सकता, एक सिंपल लैंग्वेज में आपको बताता हूं मैं। इकोसिस्टम माने इन्वायरमेंट का एक पार्ट होता है। इन्वायरमेंट मतलब पूरी लिविंग ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म में होता है एक इकोसिस्टम। इकोसिस्टम जैसे कि पानी, ओके, तालाब एक इकोसिस्टम है, हवा एक इकोसिस्टम है। तो हर इकोसिस्टम में कुछ लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, कुछ नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं। जो लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं उनको बायोटिक फैक्टर बोला जाता है, और जो नॉन लिविंग होते हैं उसको अबायोटिक फैक्टर बोला जाता है। जैसे कि पानी, हमने मोस्टली पानी के बारे में पढ़ रहे हैं तो वाटर इकोसिस्टम लेंगे, जैसे कि एक्वेटिक इकोसिस्टम। तो एक्वेटिक इकोसिस्टम में, अ, बायोटिक फैक्टर कौन सा होगा, एक्वेटिक एनिमल, जैसे कि, अ, फिश हो गई या फिर छोटे-छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो गए, ओके। तो इस तरह के जो लिविंग ऑर्गेनिज्म हो गए उस इकोसिस्टम में, पानी वाले इकोसिस्टम में, जिसको एक्वेटिक इकोसिस्टम बोलेंगे। कौन सा इकोसिस्टम, एक्वेटिक इकोसिस्टम। तो इस एक्वेटिक इकोसिस्टम में दो तरह की चीजें होंगी, एक होंगी लिविंग, एक होगी नॉन लिविंग, ओके। तो लिविंग चीजें नॉन लिविंग चीजों के बगैर नहीं रह सकती, जैसे कि एक्वेटिक एनिमल्स पानी के बगैर रह सकते हैं क्या, नहीं। तो पानी क्या होगा, नॉन लिविंग, और उसके अंदर के एक्वेटिक एनिमल क्या हो गए, लिविंग हो गए। तो ये दोनों के बीच का जो इंटरेक्शन होता है उसको बोलते हैं इकोसिस्टम। सिंपल याद रखो, पानी एक इकोसिस्टम है, पानी प्लस उसके अंदर के एनिमल्स अलग अलग तरह के, तो उसको बोलते हैं इकोसिस्टम। तो क्या करेगा ये इकोसिस्टम पे क्या इफेक्ट डालेगा? जैसे ओशन है, तालाब है, लेक है, नदी है, तो इस पे क्या इफेक्ट डालेगा वो? रिटार्ड द प्लांट ग्रोथ। देखो पॉल्यूटेड पानी जो होता है उसमें ऑक्सीजन लेवल कम होता है। अगर प्लांट को अंदर बढ़ना है तो पानी के अंदर ऑक्सीजन चाहिए, ओके। तो अगर ऑक्सीजन ही नहीं होगा तो प्लांट की ग्रोथ क्या हो जाएगी? रिटार्ड हो जाएगी। और रिटार्ड होने की वजह से क्या होता है, कई सारी प्लांट की प्रजातियां खत्म हो गई हैं। Loss of plant species, species मतलब अलग अलग तरह की प्रजाति, अलग अलग तरह के प्लांट की प्रजाति डिस्ट्रॉय हो चुकी है, ठीक है। इंक्रीज इन सैलिनिटी, सैलिनिटी मतलब पानी का खारापन बढ़ जाना, सैलिनिटी मतलब खारापन, पानी के अंदर साल्ट का अमाउंट बढ़ जाएगा और पानी का खारापन बढ़ जाएगा, ठीक है। ऑब्वियसली कई बार बता चुका हूं मैं, पॉल्यूटेड वाटर में क्या होता है, डिजॉल्व ऑक्सीजन कम होता है। कैसे कम होता है? कई अनवांटेड जो वीड्स होते हैं, अनवांटेड जो प्लांट होते हैं, पानी के सरफेस को ऑक्यूपाई कर लेंगे। वो क्या, उसकी वजह से क्या हो जाएगा, जो सनलाइट है पानी के अंदर जा सकती है क्या? नहीं। या एयर अंदर जा सकती है क्या? नहीं। तो इस वजह से क्या हो जाएगा, नीचे वाले जो प्लांट है या नीचे वाला जो पानी है उसमें डिजॉल्व ऑक्सीजन का प्रोपोर्शन कम हो जाएगा। उसके बाद इस वजह से क्या हो जाएगा, डिस्टर्ब एक्वेटिक इकोसिस्टम। तो नीचे वाले जो प्लांट है जिनको जीने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत होगी, रेस्पायर करने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत होगी, उनको ऑक्सीजन नहीं मिलेगा, वो मर जाएंगे, उनका डिकम्पोजिशन होगा, फिर से पॉल्यूशन, Water Pollution बढ़ जाएगा। तो death of marine and aquatic animal, तो पानी के अंदर के जो एनिमल्स हैंगे या पानी के अंदर की जो लाइफ होगी वो पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाएगी। तो adverse effect on sea birds, पानी के अंदर जो बर्ड्स रहते हैं ना, पानी के ऊपर भी जो बर्ड्स रहते हैं उस पर एडवर्स इफेक्ट होगा। कैसे एडवर्स इफेक्ट होगा? अभी जो सी बर्ड्स होते हैं ये पानी के अंदर के छोटे छोटे एनिमल पे जिंदा है, जैसे ये मच्छी खा लेंगे, फिशेस अंदर के खा लेंगे। अब फिशेस ही नहीं रहेंगी तो ये रह सकते हैं क्या? नहीं। तो इन पे भी बहुत बैड इफेक्ट होता है। या फिर पॉल्यूटेड पानी में ये तैरेंगे तो उनको भी स्किन डिसीजेस वगैरह हो सकती हैं, ठीक है। तो इस तरह से, आ, वाटर इकोसिस्टम या एक्वेटिक इकोसिस्टम को Water Pollution अफेक्ट करेगा। अब अदर इफेक्ट कौन कौन से होते हैं देख लो। अदर इफेक्ट में क्या होगा, पानी की फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज चेंज हो जाएंगे, उसका कलर चेंज हो जाएगा, उसका टेस्ट चेंज हो जाएगा। तो ऐसा पानी पोर्टेबल रहेगा क्या, मतलब इसको हम पी सकते हैं क्या? नहीं। पोर्टेबल पानी मतलब ड्रिंकेबल पानी, तो ऐसा पॉल्यूटेड पानी हम पी नहीं सकते जिससे डिसीज हो सकते हैं, अलग अलग तरह के डिसीज हो सकते हैं। अब क्या हो जाएगा, destruction of aquatic fauna. Fauna मतलब पानी के अंदर कुछ यूजफुल छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनकी जरूरत होती है, जिन्हें जो हमें चाहिए। तो पॉल्यूशन की वजह से ऐसे यूजफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे, इकोसिस्टम पूरी बर्बाद हो जाएगी। ओके, तो एक्वेटिक, यूजफुल एक्वेटिक फाउना मतलब पानी के अंदर छोटे छोटे छोटे, अ, लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं जो जरूरी होते हैं, अच्छे होते हैं, जिनके कुछ यूजफुल इफेक्ट होते हैं, तो वो भी क्या हो जाएंगे, डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद harmful impact on soil fertility. देखो पेड़ बढ़ाने के लिए, खेती करने के लिए जो हम पानी यूज करते हैं वो पानी भी हमारा कैसे चाहिए, प्योर चाहिए। अगर वो भी आप हार्मफुल पानी यूज करोगे या इंडस्ट्रियल वेस्ट वाला पानी अगर यूज करोगे तो इंडस्ट्रियल वेस्ट चले जाएंगे प्लांट के रूट में, प्लांट के रूट जैसे कि वैसा वो जो मेटल है या इंडस्ट्रियल वेस्ट है उसको एक्सेप्ट करेंगे, वो प्लांट के अंदर डिपॉजिट हो जाएंगे, प्लांट हम खाएंगे, वो हमारे अंदर चले जाएंगे और इसे ये जेनेटिक डिसऑर्डर प्रोड्यूस करते हैं जिसका कोई ट्रीटमेंट नहीं होता, ठीक है ना। तो जेनेटिक डिसऑर्डर्स इस वजह से हो सकते हैं। या फिर toxic substance deposit in the crop, वही तो बता रहा था ना मैं, अगर आप पॉल्यूटेड वाटर खेती के लिए यूज करोगे तो पॉल्यूटेड वाटर के अंदर होंगे कुछ अनवांटेड सब्सटेंस, कुछ टॉक्सिक सब्सटेंस, कुछ हेवी मेटल, कुछ रेडियो एक्टिव मेटल। वो मेटल जैसे कि वैसे क्या करेंगे, रूट के थ्रू प्लांट के अंदर चले जाएंगे और प्लांट के अंदर जाके वो उसके प्लांट के अंदर डिपॉजिट हो जाएंगे। वो प्लांट खाएंगे एनिमल, तो वो चले जाएंगे एनिमल के अंदर और इस तरह से एनिमल के अंदर इनडायरेक्टली ट्रांसमिट होके वो अलग-अलग तरह के जेनेटिक डिसीजेस प्रोड्यूस कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा पूरा Water Pollution खत्म हो गया। अब इसके बाद इस पे एक लेक्चर बनाएंगे जिसमें लेंगे पूरा, आ, कौन सा पॉल्यूशन, सॉइल पॉल्यूशन, और उसके बाद अगर कोई लेक्चर आएगा तो उसमें क्या होगा, एक्सरसाइज होगी या रिवीजन होगा। ठीक है, तो पढ़ाई करते रहे, बेस्ट ऑफ लक।